नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel online study with DK में। आज हम बात करेंगे हिंदी सब्जेक्ट की और हिंदी सब्जेक्ट में आज का जो टॉपिक होगा वो क्रिया विशेषण पर आधारित होगा। इस टॉपिक में क्रिया विशेषण से संबंधित जितने भी क्वेश्चन है सभी क्वेश्चनों को शामिल किया जाएगा। एग्जाम में किस प्रकार से क्रिया विशेषण के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, किस प्रकार से क्रिया विशेषण के क्वेश्चन आते हैं, सभी क्वेश्चनों को इस वीडियो में शामिल किया गया है। साथ ही मैं आपको बताना चाहूँगा कि आज हम 50 क्वेश्चन लेकर आए हैं। सभी क्वेश्चन जो एग्ज़ाम की दृष्टि से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, तो आपको अपना आकलन भी करना होगा, साथ में प्रैक्टिस क्वेश्चन भी है। आकलन करके बताना होगा कि आज आपको 50 में से कितने क्वेश्चन आपके सही हुए हैं। वीडियो शुरू करने से पहले बस आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि वीडियो देखते समय वीडियो को लाइक एवं शेयर करना ना भूलें और कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखकर बताइए कि आज का वीडियो आपको कैसा लगा। साथ ही में यदि आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, ताकि हम जितने भी टॉपिक वाइज आज जो वीडियो बना रहे हैं उनका सभी का नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंच जाए और आपके एग्ज़ाम की जो तैयारी है बहुत अच्छे से हो जाए। इसमें सभी सब्जेक्ट हिंदी, गणित, पर्यावरण, बाल विकास सभी के जो क्वेश्चन इस वीडियो में पूछे जाते हैं, इस वीडियो में आप लोगों को बताए जाते हैं, उन सभी का नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंच जाए। तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कीजिए अपनी अच्छे से तैयारी। चलिए तो फटाफट शुरू करते हैं आज का पहला क्वेश्चन। क्वेश्चन शुरू करने से पहले आप लोगों ने जो पिछले वीडियो देखे हैं, सभी वीडियो में जो आप लोगों का रिस्पॉन्स है बहुत अच्छा रखा। उम्मीद करते हैं कि आगे भी इसी प्रकार आपका रिस्पॉन्स बना रहे और हमें मोटिवेशन प्राप्त होता रहे और हम अच्छे से अच्छे वीडियो बनाकर आप लोगों तक पहुंचाएं। चलिए तो पहला क्वेश्चन शुरू करते हैं। जिन शब्दों से क्रिया की विशेषता का ज्ञान होता है उसे कहते हैं। ध्यान देना है, जिन शब्दों से क्रिया की विशेषता, यहाँ पर क्रिया की विशेषता के बारे में ध्यान देना है। जिन शब्दों से क्रिया की विशेषता का ज्ञान होता है उसे कहते हैं क्रिया, लिंग, वचन या फिर क्रिया विशेषण। तो जिन शब्दों से क्रिया की विशेषता का पता हो उसे क्रिया विशेषण कहते हैं। डी वाला ऑप्शन यहाँ पे अपना सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्रिया विशेषण का वर्गीकरण कितने आधार पर किया जाता है? ध्यान देना है, क्रिया विशेषण का वर्गीकरण कितने आधार पर किया जाता है? एक, दो, तीन या फिर चार। तो आपको बता दें क्रिया विशेषण का वर्गीकरण जो है तीन आधार पर किया जाता है। तो सी वाला ऑप्शन यहाँ पे अपना सही होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। क्रिया विशेषण का वर्गीकरण किया जाता है। ध्यान देना है, तीन प्रकार से किया जाता है और कौन-कौन से किया जाता है तो आपको ध्यान देना है। क्रिया विशेषण का वर्गीकरण प्रयोग के आधार पर, रूप के आधार पर, अर्थ के आधार पर या सभी के आधार पर। तो आपको बता दें क्रिया विशेषण का जो वर्गीकरण है वो तीन आधार पर किया जाता है, प्रयोग, रूप और अर्थ के आधार पर। तो यहाँ पे डी वाला ऑप्शन जो होगा वो अपना सही होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
प्रयोग के आधार पर विशेषण के प्रकार हैं। ध्यान देना है, प्रयोग के आधार पर विशेषण के तीन प्रकार हैं। कौन कौन से? साधारण, संयोजक, अनुबंध और सभी। तो यहाँ पे अपने को ये तीनों प्रकार प्रयोग के आधार पर हैं विशेषण के। तो अपने को डी वाला ऑप्शन यहाँ पे अपने को सही करना है। क्वेश्चन आता है प्रयोग के आधार पर विशेषण के प्रकार बताइए, या प्रयोग के आधार पर विशेषण के कौन कौन से प्रकार हैं। यदि इन तीनों में से ऑप्शन आता है तो तीनों को राइट करना है, साधारण, संयोजक और अनुबंध। तो डी वाला ऑप्शन जो होगा यहाँ पे अपना सही होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, रूप के आधार पर क्रिया विशेषण के प्रकार हैं। ध्यान देना है, रूप के आधार पर क्रिया विशेषण के यदि प्रकार आपसे पूछे जाते हैं तो रूप के आधार पर क्रिया विशेषण के जो प्रकार हैं मूल आधार पर होता है, यौगिक आधार पर होता है और स्थानीय आधार पर होता है। तो डी वाला ऑप्शन यहाँ पे अपने को सही करना है, क्योंकि मूल, यौगिक और स्थानीय तीनों प्रकार से रूप के आधार पर क्रिया विशेषण के ये प्रकार हैं। चलिए अर्थ के आधार पर क्रिया विशेषण के प्रकार है। ध्यान देना है, अर्थ के आधार पर क्रिया विशेषण के जो प्रकार हैं वो चार प्रकार के होते हैं, तो बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना है। अर्थ के आधार पर क्रिया विशेषण के जो प्रकार हैं, एक चीज़ आपको बताना चाहूँगा कि अर्थ के आधार पर जो क्रिया विशेषण के प्रकार हैं लगभग अधिकतर क्वेश्चनों में इस क्रिया विशेषण से ही पूछा जाता है। कालवाचक क्रिया विशेषण, रीतिवाचक क्रिया विशेषण, स्थानवाचक क्रिया विशेषण और परिमाणवाचक क्रिया विशेषण। तो यहाँ पे आपको बता दें हैं कि अर्थ के आधार पर जो क्रिया विशेषण है वो चार प्रकार के होते हैं, काल, रीति, स्थान और परिमाणवाचक क्रिया विशेषण। और इन्हीं क्रिया विशेषण में मैक्सिमम क्वेश्चन जो हैं, मैक्सिमम एग्जाम में इन्हीं में से क्वेश्चन आप लोगों का पूछा पूछा जाते हैं। तो आप लोग बिल्कुल ध्यान दीजिए, चार प्रकार से होते हैं अर्थ के आधार पर, काल, रीति, स्थान और परिमाणवाचक। तो यहाँ पे डी वाला ऑप्शन अपने को सही करना है, डी वाला ऑप्शन यहाँ पे अपना सही जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जिन शब्दों से क्रिया में समय संबंधी विशेषता प्रकट हो उसे कहते हैं। ध्यान देना है, क्या कहा गया है, जिन शब्दों से क्रिया में समय संबंधी विशेषता प्रकट हो उसे कहते हैं रीतिवाचक क्रिया विशेषण, कालवाचक क्रिया विशेषण, स्थानवाचक क्रिया विशेषण, परिमाणवाचक क्रिया विशेषण। तो समय संबंधी विशेषता प्रकट हो उस क्रिया विशेषण को कालवाचक क्रिया विशेषण कहा जाता है। तो बी वाला ऑप्शन दोस्तों अपना यहाँ पे सही होगा। चलिए अगला ध्यान देना है अपने को, जिन शब्दों से क्रिया में स्थान संबंधी विशेषता प्रकट हो उन्हें कहते हैं। ध्यान देना है, स्थान संबंधी विशेषता प्रकट हो, जिन शब्दों में क्रिया में स्थान संबंधी विशेषता प्रकट हो उन्हें कहते हैं कालवाचक क्रिया विशेषण, रीतिवाचक क्रिया विशेषण, स्थानवाचक क्रिया विशेषण, परिमाणवाचक क्रिया विशेषण। तो आपको बता दें स्थान संबंधी विशेषता प्रकट हो रही है तो स्थानवाचक क्रिया विशेषण होगा, यानी कि सी वाला ऑप्शन अपना जो होगा वो सही होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
जिन शब्दों से क्रिया का परिमाण, नाप, तोल संबंधी विशेषता प्रकट हो उन्हें कहते हैं। ध्यान देना, यहाँ पे परिमाण का मतलब जिसमें नापा तोला जा सकता हो, क्रिया का जो परिमाण है वो नाप तोल संबंधी जो विशेषता प्रकट होती है उन्हें कहते हैं स्थानवाचक क्रिया विशेषण, कालवाचक क्रिया विशेषण, परिमाणवाचक क्रिया विशेषण या फिर रीतिवाचक क्रिया विशेषण। तो आपको बता दें, परिणाम संबंधी विशेषता प्रकट हो या नापतोल संबंधी बात हो यदि वाक्य में, तो वहाँ पर परिमाणवाचक क्रिया विशेषण होता है। ध्यान देना है, नापतोल से संबंधित कितना, कुछ, इतना, इस टाइप से कितना दूध कितना पानी, या फिर दस लीटर दूध पाँच लीटर पानी, इस टाइप से जो विशेषता क्रिया जो नापतोल संबंधी विशेषता प्रकट होती है तो उन्हें परिमाणवाचक क्रिया विशेषण कहते हैं। तो सी वाला ऑप्शन जो यहाँ पे है अपना वो करेक्ट होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। जिन शब्दों से क्रिया की रीति संबंधी विशेषता प्रकट हो उसे कहते हैं। ध्यान देना है, क्रिया की रीति संबंधी विशेषता प्रकट हो, रीति या शैली किस प्रकार से, जो इन सभी जो क्रिया विशेषण के प्रकार हैं, जो शब्द इनके अंतर्गत नहीं आते हैं वो रीति संबंधी क्रिया विशेषण के अंतर्गत आते हैं। तो आपको बता दें, जिन शब्दों से क्रिया की रीति संबंधी विशेषता प्रकट हो उसे कहते हैं परिमाणवाचक क्रिया विशेषण, स्थानवाचक क्रिया विशेषण, रीतिवाचक क्रिया विशेषण, कालवाचक क्रिया विशेषण। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि रीति संबंधी क्रिया विशेषण किस किस प्रकार से पहचाने, तो हम आगे जो प्रैक्टिस क्वेश्चन आप लोगों को कंप्लीट करवाएंगे उसमें आपको अच्छे से समझ में जाएगा कि रीति संबंधी क्रिया विशेषण किस प्रकार से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जो सभी क्रिया विशेषण के अंतर्गत शब्द नहीं आते हैं वो इसके अंतर्गत आते हैं। तो जिस प्रकार जिन शब्दों से क्रिया की रीति संबंधी विशेषता प्रकट हो उसे रीतिवाचक क्रिया विशेषण कहते हैं। तो सी वाला ऑप्शन यहाँ पे अपना सही होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। वह दिन भर काम करता रहा। ध्यान देना है, वह दिन भर काम करता रहा। दिन भर शब्द में कौन सा क्रिया विशेषण है? ध्यान देना है, वह दिन भर काम करता रहा, इस शब्द में जो दिन भर आया है इसमें कौन सा क्रिया विशेषण है? तुलनात्मक, तुलना बोधक क्रिया विशेषण, स्थान बोधक क्रिया विशेषण, कालवाचक क्रिया विशेषण, रीतिवाचक क्रिया विशेषण। तो यहाँ पर दिन भर यानी कि समय को बता रहा है कि पूरे दिन उसने काम किया है, तो कालवाचक क्रिया विशेषण यहाँ पे अपना सही होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। आज मैं गया था, ध्यान देना है, आज मैं गया था, यदि यहाँ पे आता है क्वेश्चन, आज मैं भोपाल गया था, इंदौर गया था, आज मैं कहीं भी गया था, तो वाक्य में कौन सा क्रिया विशेषण है? आज यानी कि इसमें भी क्या बताया गया है, काल को बताया गया है। तो यहाँ पे स्थानवाचक, परिमाणवाचक, कालवाचक, रीतिवाचक कौन से क्रिया विशेषण है? तो यहाँ पे आज का पूछा गया है, तो आज मैं गया था यानी कि यहाँ पे समय का बता रहा है, तो कालवाचक क्रिया विशेषण ही आएगा। तो सी वाला ऑप्शन यहाँ पे अपना सही निकलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
वह धीरे धीरे जा रहा है, वाक्य में धीरे धीरे पद क्या है? सर्वनाम, विशेषण, क्रिया विशेषण या प्रविशेषण। तो आपको बता दें इस प्रकार के वाक्य यदि पूछा जाता है वहाँ धीरे धीरे जा रहा है या तेज तेज जा रहा है, इस प्रकार के यदि वाक्य आते हैं तो वहाँ पे क्रिया विशेषण शब्द होगा, यानी कि सी वाला जो ऑप्शन होगा वो अपना सही होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। कौन सा क्रिया विशेषण रीतिवाचक नहीं है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, थोड़ा, ऐसे, कदाचित, अचानक। तो यहाँ पर चार ऑप्शन जो दिए गए हैं रीतिवाचक क्रिया विशेषण पूछा है, तो आपको बता दें जो कालवाचक, स्थानवाचक, परिमाणवाचक क्रिया विशेषण के अलावा जो क्रिया विशेषण होता है वो रीतिवाचक क्रिया विशेषण के अंतर्गत आता है। तो यहाँ पर नहीं पूछा है रीतिवाचक क्रिया विशेषण नहीं है, तो यहाँ पर ऐसे, कदाचित, अचानक, ये तीनों ऑप्शन रीतिवाचक क्रिया विशेषण के अंतर्गत आते हैं। ए वाला जो ऑप्शन है ये रीतिवाचक क्रिया विशेषण नहीं है, तो यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है अपना सही होगा। अगला देखिए, घोड़ा तेज भागता है, इस वाक्य में तेज व्याकरण की दृष्टि से क्या है? संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया विशेषण या फिर विशेषण। तो आपको बता दें तेज भागता है यानी घोड़ा जो है तेज भागता है, क्रिया की विशेषता बता रहे हैं यहाँ पर तेज, ये जो शब्द है तेज या क्या क्या हो रहा है यहाँ पे क्रिया की विशेषता बता रहा है, तो यहाँ पे क्रिया विशेषण होगा, यानी कि बी वाला ऑप्शन यहाँ से अपना सही निकलेगा। अगला क्वेश्चन देखिए, गीता मंद मंद मुस्कुरा रही है, इस वाक्य में मंद मंद व्याकरण की दृष्टि से क्या है? विशेषण, क्रिया विशेषण, संज्ञा, सर्वनाम। तो यहाँ पर मुस्कुराने की जो विशेषता बता रहा है, मंद मंद शब्द बता रहे हैं, यानी कि क्रिया की विशेषता बता रही है, तो यहाँ पे जो है क्रिया विशेषण होगा, यानी कि बी वाला ऑप्शन यहाँ पे अपना सही होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्न में परिमाणवाचक क्रिया विशेषण है, कम, अवश्य, कहीं कहीं या तब। चार ऑप्शन यहाँ पे दिए गए हैं। परिमाणवाचक क्रिया विशेषण कम, अवश्य, कहीं कहीं, तब। तो यहाँ पे चार ऑप्शन जो दिए गए हैं उसमें से ये वाला ऑप्शन अपना सही होगा। कम, ज़्यादा, थोड़ा, अधिक, इस प्रकार के जो ऑप्शन आते हैं वो परिमाणवाचक क्रिया विशेषण के अंतर्गत आते हैं, तो ए वाला ऑप्शन यहाँ पे अपना सही होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
वह व्यक्ति वह बैठा है। वाक्य में वह क्या है? वह व्यक्ति वहाँ बैठा है, यानी स्थान यहाँ पे जो है स्थान क्या है प्रतीत हो रहा है, तो संज्ञा है, सर्वनाम है, क्रिया है या फिर क्रिया विशेषण है। तो आपको बता दें वह क्या है, क्रिया विशेषण है, यानी कि सी वाला ऑप्शन जो होगा यहाँ पे अपना वो सही होगा। वह व्यक्ति वहाँ बैठा है यानी स्थान प्रतीत हो रहा है, तो ये क्या है, क्रिया विशेषण, यानी सी वाला ऑप्शन जो होगा वो अपना यहाँ पे सही होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। वे लोग अभी अभी गए हैं, इस वाक्य में अभी अभी क्या है? वे लोग अभी अभी गए हैं, इस वाक्य में अभी अभी क्या है? संज्ञा है, सर्वनाम है, क्रिया विशेषण है या फिर क्रिया है। तो आपको बता दें वे लोग अभी अभी गए हैं, इस वाक्य में अभी अभी क्या है, क्रिया विशेषण, यानी कि सी वाला जो ऑप्शन होगा वो अपना यहाँ पे सही होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। यह संभव है कि वे आज ही आ जाएं। ध्यान देना है, यह संभव है कि वे आज ही आ जाएं, आज ही आ जाएं। इस वाक्य में क्या है? क्रिया विशेषण है, संबंध है, विस्मयादि बोधक है, निपात है। तो आपको बता दें संभव है कि वे आज ही आ जाएं, तो यहाँ पर क्या होगा? क्रिया विशेषण। तो ए वाला ऑप्शन जो होगा वो यहाँ पे अपना सही होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, क्रिया के अर्थ में विशेषता प्रकट करने वाले अवयव को क्या कहते हैं? क्रिया के अर्थ में विशेषता प्रकट करने वाले अवयव को क्या कहते हैं? संबंध बोधक अवयव कहते हैं, समुच्चय बोधक या क्रिया विशेषण, विस्मयादि बोधक या फिर क्रिया विशेषण। तो संबंध बोधक, समुच्चय बोधक, विस्मयादि बोधक या फिर क्रिया विशेषण। तो क्रिया के अर्थ में विशेषता प्रकट करने वाले शब्द को क्रिया विशेषण कहा जाता है। यहाँ पे डी वाला ऑप्शन जो होगा वो अपना सही होगा। यहाँ पे क्रिया विशेषण गलत लिखा गया है, इस पे अपने को ध्यान नहीं देना है। क्रिया के अर्थ में विशेषता प्रकट करने वाले जो अवयव होते हैं उनको क्रिया विशेषण कहा जाता है। तो डी वाला ऑप्शन जो होगा वो यहाँ पे अपना सही निकलेगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अवयव कितने प्रकार के होते हैं? चार प्रकार के, पांच प्रकार के, छह प्रकार के, सात प्रकार के। तो आपको बता दें जो अवयव होते हैं वो चार प्रकार के होते हैं। अवयव जो हैं वो चार प्रकार के होते हैं। तो ये वाला ऑप्शन यहाँ पे अपना सही होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, कालवाचक क्रिया विशेषण है जहाँ, पर्याप्त, अब, आगे। तो जहाँ, कहाँ, ये तो स्थान से संबंधित है, पर्याप्त है, आगे है, अब है। तो अब, तब, कब किस प्रकार के हैं, इसमें समय प्रतीत हो रहा है। तो यहाँ पर जो सी वाला ऑप्शन है ये कालवाचक क्रिया विशेषण है। अगला क्वेश्चन देखिए, वह किधर गया, इस वाक्य में किधर शब्द क्या है? अनिश्चयवाचक सर्वनाम, प्रश्नवाचक सर्वनाम, स्थानवाचक क्रिया विशेषण, गुणवाचक क्रिया विशेषण। आपको बता दें वह किधर गया, यहाँ पर स्थान प्रतीत हो रहा है और वहाँ किधर गया, इस वाक्य में जो किधर है वो क्या है? स्थानवाचक क्रिया विशेषण। तो सी वाला ऑप्शन जो होगा वो यहाँ पे अपना सही होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, परिमाणवाचक क्रिया विशेषण अवयव है दिन भर, सर्वत्र, निसंदेह, अत्यंत। तो यहाँ पे परिमाण का पूछा है तो अपने को दिन भर, सर्वत्र, निसंदेह, अत्यंत। तो यहाँ पे डी वाला जो ऑप्शन है वो यहाँ पे सही होगा, अत्यंत। तो जो अत्यंत है ये क्या है? परिमाणवाचक क्रिया विशेषण है। तो डी वाला ऑप्शन यहाँ पे अपना सही होगा। चलिए, कौन सा शब्द क्रिया विशेषण है? ध्यान देना है, कौन सा शब्द क्रिया विशेषण है, यानी कौन सा शब्द जो है वो क्रिया की विशेषता बता रहा है इन चारों में से। तो यहाँ पे ध्यान देना है कौन सा शब्द क्रिया विशेषण है। सूर्योदय है, विगत है, नीला है, धीरे धीरे है। तो कौन सा शब्द है जो क्रिया की विशेषता बता रहा है? तो डी वाला ऑप्शन यहाँ पे अपना सही निकलेगा, ये क्रिया की विशेषता बता रहा है। राम जैसे कि चल रहा है तो वह धीरे धीरे चल रहा है, तो ये क्रिया की विशेषता बताने वाला शब्द है। तो डी वाला ऑप्शन यहाँ पे दोस्तों अपना सही निकलेगा। अगला क्वेश्चन देखिए, वह वह फिर साइकिल चलाइए, वह वह फिर साइकिल चलाइए, इस वाक्य में वह वह शब्द क्या है? बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना है, विस्मयादिबोधक चिन्ह लगा है तो वह वह जो है विस्मयादिबोधक अवयव है। तो यहाँ पे अपने को ये वाला ऑप्शन राइट करना है, क्योंकि वह वह जो शब्द है उसके आगे विस्मयादिबोधक चिन्ह लगा है, तो आंख मीच कर विस्मयादिबोधक पे अपने को राइट क्लिक करना है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। राहुल नित्य प्रतिदिन मंदिर जाता है, इस वाक्य में कौन सा क्रिया विशेषण है? ध्यान देना है यहाँ पर नित्य प्रतिदिन राहुल जो है मंदिर जाता है, तो यहाँ पर क्या है? कालवाचक क्रिया विशेषण है, परिमाणवाचक क्रिया विशेषण है, रीतिवाचक क्रिया विशेषण है, या फिर यहाँ पर जो है स्थानवाचक क्रिया विशेषण है। स्थान आएगा यहाँ पे, दो बार परिणाम आ गया है, तो यहाँ पर नित्य प्रतिदिन यानी कि रोजाना वो क्या है मंदिर जाता है, तो यहाँ पर क्या आएगा? कालवाचक क्रिया विशेषण, यानी कि ये वाला जो ऑप्शन होगा वो यहाँ पे सही होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, तुम कहाँ जा रहे हो, ध्यान देना है, तुम कहाँ जा रहे हो, कहाँ यहाँ पर कहा गया है, तुम कहाँ जा रहे हो, इस वाक्य में कौन सा क्रिया विशेषण है? रीतिवाचक क्रिया विशेषण, परिमाणवाचक क्रिया विशेषण, स्थानवाचक क्रिया विशेषण, कालवाचक क्रिया विशेषण। तो आपको बता दें कहाँ यानी कि स्थान जो है, समय जो है, स्थान जो है वो यहाँ पे प्रतीत हो रहा है, तो स्थानवाचक क्रिया विशेषण होगा, यानी कि सी वाला ऑप्शन जो है कि अपना सही होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। मैं अवश्य जाऊंगा, ध्यान देना है, मैं जो है अवश्य जाऊंगा, इस वाक्य में कौन सा क्रिया विशेषण है? रीतिवाचक क्रिया विशेषण, कालवाचक क्रिया विशेषण, परिमाणवाचक क्रिया विशेषण, स्थानवाचक क्रिया विशेषण। तो यहाँ पे अवश्य कहा है, मतलब मैं अवश्य ही जाऊंगा, तो इस वाक्य में जो है रीतिवाचक रीतिवाचक क्रिया विशेषण होगा, तो यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है अपना वो सही निकलेगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। राहुल बाहर गया, इस वाक्य में कौन सा क्रिया विशेषण है? राहुल जो है क्या है, बाहर गया। अंदर बाहर ऊपर नीचे इस प्रकार के क्वेश्चन आते हैं, तो उस प्रकार के क्वेश्चनों में अपने को क्या करना है, यहाँ पर जो है अंदर बाहर ऊपर नीचे क्या है, जगह का बताया गया है, ऊपर गया नीचे गया, स्थान प्रतीत हो रहा है। तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं, रीतिवाचक क्रिया विशेषण, कालवाचक क्रिया विशेषण, स्थानवाचक क्रिया विशेषण, परिमाणवाचक क्रिया विशेषण। तो यहाँ पे बाहर भीतर ऊपर नीचे आगे पीछे इस प्रकार के शब्द आते हैं, तो वहाँ पर अपना स्थानवाचक क्रिया विशेषण होगा। तो अपने को सी वाला ऑप्शन जो है वो यहाँ पे सही करना है। अगला क्वेश्चन देखिए। चलिए, राजू अधिक खाता है, इस वाक्य में कौन सा क्रिया विशेषण है? यहाँ पे अधिक के बारे में पूछा गया है, परिमाणवाचक, कालवाचक, रीतिवाचक, स्थानवाचक। तो आपको यहाँ पे बता दें, जहाँ पे अधिक, कम, थोड़ा, ज़्यादा इस प्रकार के जो क्वेश्चन आते हैं, इतना उतना कुछ इस प्रकार के जो क्वेश्चन आते हैं वो परिमाणवाचक क्रिया विशेषण के अंतर्गत आते हैं। तो बिल्कुल यहाँ पे आंख मीच के लगा देना है, ए वाला ऑप्शन अपना राइट करना है, परिमाणवाचक क्रिया विशेषण। तो ए वाला ऑप्शन यहाँ पे अपना सही होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, गीता आजकल पढ़ा रही है, इस वाक्य में कौन सा क्रिया विशेषण है? ध्यान देना यहाँ पर आजकल आ रहा है, आजकल, कल, परसों या अब तब, इस प्रकार के जो क्वेश्चन आते हैं वो काई के अंतर्गत आते हैं। देखना है रीतिवाचक, स्थानवाचक, कालवाचक, परिमाणवाचक, इस प्रकार के जो क्वेश्चन आते हैं जो समय का प्रतीत हो रहा है जिनसे, तो वहाँ पर कालवाचक क्रिया विशेषण लगा देना है। तो सी वाला ऑप्शन यहाँ पे अपना जो होगा बिल्कुल राइट क्लिक होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, हम कल बाजार जाएंगे, इस वाक्य में कौन सा क्रिया विशेषण है? यहाँ पे कल जो है समय प्रतीत कर रहा है, बिल्कुल ध्यान देना है। कल परसों अभी हमने आप लोगों को बताया, कल परसों या फिर आजकल, इस प्रकार के क्वेश्चन आते हैं। वहाँ पे कालवाचक क्रिया विशेषण, स्थानवाचक क्रिया विशेषण, रीतिवाचक क्रिया विशेषण, परिमाणवाचक क्रिया विशेषण। तो इस प्रकार के जो क्रिया विशेषण हैं उसके अंतर्गत कालवाचक क्रिया विशेषण के अंतर्गत आते हैं। तो ये वाला ऑप्शन यहाँ पे अपना सही होगा, जो कि एकदम राइट क्लिक करना है इस पे, तो ये वाला ऑप्शन अपना सही होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, ईश्वर सर्वत्र व्याप्त है, इस वाक्य में कौन सा क्रिया विशेषण है? ईश्वर जो है सर्वत्र यानी सभी जगह व्याप्त है, इस वाक्य में कौन सा क्रिया विशेषण है? परिमाणवाचक क्रिया विशेषण, रीतिवाचक क्रिया विशेषण, स्थानवाचक क्रिया विशेषण, कालवाचक क्रिया विशेषण। तो आपको बता दें सर्वत्र यानी हर जगह, और जहाँ पर जगह प्रतीत हो रहा है वाक्य में तो वहाँ पे स्थानवाचक क्रिया विशेषण होता है। तो सी वाला ऑप्शन जो होगा वो अपना यहाँ पे एकदम सही होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर कल सर जी मिले थे, इस वाक्य में कौन सा क्रिया विशेषण है? अब आपको ध्यान देना है यहाँ पर, यहाँ पर शब्द आया है यानी कि स्थान प्रतीत हो रहा है। यहाँ पर कल सर जी मिले थे, इस वाक्य में कौन सा क्रिया विशेषण होगा? परिमाणवाचक, स्थानवाचक, कालवाचक, रीतिवाचक। इस प्रकार के वाक्य में स्थान प्रतीत हो रहा है तो स्थानवाचक क्रिया विशेषण होगा। तो बी वाला ऑप्शन जो होगा अपना यहाँ पे एकदम सही होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, आजकल तुम बहुत पढ़ाई कर रहे हो, इस वाक्य में कौन सा क्रिया विशेषण है? ध्यान देना है, आजकल तुम पढ़ाई कर रहे हो, इस वाक्य में कौन सा क्रिया विशेषण है? आपको अभी हमने आपको बताया स्थानवाचक, परिमाणवाचक, रीतिवाचक, कालवाचक क्रिया विशेषण। तो आजकल या फिर कल, परसों, अब, तब, इस प्रकार के जो क्वेश्चन आते हैं वो कालवाचक क्रिया विशेषण के अंतर्गत आते हैं। तो डी वाला ऑप्शन को अपने यहाँ पे एकदम सही करना है, क्योंकि एकदम सही राइट क्लिक करना है डी वाले क्वेश्चन पे, क्योंकि यहाँ पर जो है समय प्रतीत हो रहा है, तो डी वाला ऑप्शन अपना जो होगा वो बिल्कुल सही होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, माँ ऊपर के कमरे में है। ध्यान देना है माँ क्या है, ऊपर के कमरे में है, इस वाक्य में कौन सा क्रिया विशेषण होगा? ध्यान देना है ऊपर के कमरे में यानी स्थान प्रतीत हो रहा है, इस वाक्य में कौन सा क्रिया विशेषण होगा? परिमाणवाचक, स्थानवाचक, रीतिवाचक, कालवाचक क्रिया विशेषण। तो माँ ऊपर के कमरे में यहाँ पर स्थान प्रतीत हो रहा है, तो बी वाला ऑप्शन को राइट क्लिक करना है, स्थानवाचक क्रिया विशेषण। दोस्तों आपको आकलन भी करते चलना है कि आज आपने 50 में से कितने क्वेश्चन सही किए हैं। साथ ही में आप यदि वीडियो देख रहे हैं तो वीडियो को देखते समय लाइक एवं शेयर जरूर कीजिए और कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइए कि आज का हमारा वीडियो आपको कैसा लगा।
ताकि हम और भी अच्छे अच्छे वीडियो बनाकर आप लोगों तक पहुंचाएं, जिससे आपकी तैयारी अच्छे से अच्छी हो सके। तो बी वाला ऑप्शन यहाँ पे अपना सही हुआ। अगला क्वेश्चन देखिए, तुम कहीं नहीं जाओगे, इस वाक्य में कौन सा क्रिया विशेषण है? ध्यान देना है, कहीं नहीं जाओगे यानी कहीं पर भी नहीं जाओगे। इस वाक्य में कौन सा क्रिया विशेषण है? कालवाचक, रीतिवाचक, स्थानवाचक, परिमाणवाचक। तो कहीं नहीं जाना है मतलब स्थान यहाँ पे प्रतीत हो रहा है, तो स्थानवाचक क्रिया विशेषण होगा, यानी कि सी वाला ऑप्शन जो होगा वो अपना बिल्कुल यहाँ पे सही होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, इस जग में पर्याप्त दूध है, इस वाक्य में कौन सा क्रिया विशेषण होगा? आपको अभी हमने बताया था कि जहाँ पर नाप तोल की बात हो रही हो तो वो क्रिया विशेषण जो होगा परिमाणवाचक क्रिया विशेषण का हो रहा है। तो यहाँ पे दूध को हम जो है नाप सकते हैं, तो यहाँ पर इस जग में पर्याप्त दूध है, यहाँ पर पर्याप्त पे भी ध्यान देना है अपने को, पर्याप्त दूध है, इस वाक्य में कौन सा क्रिया विशेषण होगा? कालवाचक क्रिया विशेषण, स्थानवाचक क्रिया विशेषण, परिमाणवाचक क्रिया विशेषण, रीतिवाचक क्रिया विशेषण। तो सी वाला ऑप्शन जो है वो यहाँ पे एकदम अपना सही होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, इतना कम पानी पियोगे तो बीमार हो जाओगे, इस वाक्य में कौन सा क्रिया विशेषण है? ध्यान देना है, कम, ज़्यादा, थोड़ा, इस प्रकार के शब्द जो आते हैं वो काई के अंतर्गत आते हैं। कालवाचक क्रिया विशेषण, स्थानवाचक क्रिया विशेषण, परिमाणवाचक क्रिया विशेषण, रीतिवाचक क्रिया विशेषण। कम पानी पियोगे तो यहाँ पे परिमाणवाचक क्रिया विशेषण जो होगा वो अपना एकदम सही होगा, तो सी वाला ऑप्शन जो होगा वो अपना सही है। अगला क्वेश्चन देखिए, हम पहली बार ताजमहल देखने गए, इस वाक्य में कौन सा क्रिया विशेषण है? ध्यान देना है, हम पहली बार ताजमहल देखने गए, पहली बार, तो रीतिवाचक क्रिया विशेषण, परिमाणवाचक क्रिया विशेषण, कालवाचक क्रिया विशेषण या फिर स्थानवाचक क्रिया विशेषण। तो यहाँ पर स्थानवाचक तो आएगा नहीं, रीतिवाचक भी नहीं आएगा, पहली बार गए हैं तो यहाँ पर कालवाचक क्रिया विशेषण आएगा, तो सी वाला ऑप्शन जो होगा वो अपना यहाँ पे सही होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, राकेश मंदिर की तरफ गया था, इस वाक्य में कौन सा क्रिया विशेषण है? ध्यान देना है, राकेश राकेश जो है वो किस तरफ गया था? मंदिर की तरफ, यानी कि किसी स्थान की ओर यहाँ पे इशारा प्रतीत हो रहा है। तो इस वाक्य में कौन सा क्रिया विशेषण होगा? कालवाचक, स्थानवाचक, रीतिवाचक, परिमाणवाचक। तो इस प्रकार के शब्दों में स्थानवाचक क्रिया विशेषण होगा। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो होगा वो अपना सही होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, इस टैंक में कितना पानी है, इस वाक्य में कौन सा क्रिया विशेषण होगा? रीतिवाचक क्रिया विशेषण, कालवाचक क्रिया विशेषण, परिमाणवाचक क्रिया विशेषण, स्थानवाचक क्रिया विशेषण। तो यहाँ पे कितना पानी पूछा गया है, इस टैंक में कितना पानी है, तो यहाँ पर जो है परिमाणवाचक क्रिया विशेषण होगा, यानी कि सी वाला ऑप्शन जो होगा वो अपना एकदम बिल्कुल सही होगा। अगला देखिए, वह कैसे लिखता है, इस वाक्य में कौन सा क्रिया विशेषण है? ध्यान देना है, वह कैसे लिखता है, यहाँ पर ना तो कालवाचक क्रिया विशेषण आ रहा है, ना स्थान आ रहा है, ना परिमाणवाचक क्रिया विशेषण आ रहा है। और जो इन सभी क्रिया विशेषण में नहीं आते हैं वो काय के अंतर्गत आते हैं? जल्दी बताओ। रीतिवाचक क्रिया विशेषण के अंतर्गत आते हैं, तो बी वाला ऑप्शन जो होगा वो अपना सही होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, वह मेरे आगे वाली लाइन में था, इस वाक्य में कौन सा क्रिया विशेषण है? ध्यान देना, वह मेरे आगे वाली लाइन में था, रीतिवाचक क्रिया विशेषण, कालवाचक क्रिया विशेषण, स्थानवाचक क्रिया विशेषण, परिमाणवाचक क्रिया विशेषण। तो वह मेरे आगे वाली लाइन में था, इस प्रकार के क्रिया विशेषण में जो होगा स्थानवाचक क्रिया विशेषण आएगा, आगे वाली लाइन में था। यहाँ पे स्थान प्रतीत हो रहा है कि स्थान के बारे में पूछा गया है, तो वह मेरे आगे वाली लाइन में था, इस वाक्य में कौन सा क्रिया विशेषण है? स्थानवाचक क्रिया विशेषण। तो सी वाला ऑप्शन जो होगा वो यहाँ पे अपना सही होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, शायद हम कल आएंगे। ध्यान देना है, शायद हम कल आएंगे, इस वाक्य में कौन सा क्रिया विशेषण है? कालवाचक क्रिया विशेषण, रीतिवाचक क्रिया विशेषण, स्थानवाचक क्रिया विशेषण, परिमाणवाचक क्रिया विशेषण। तो यहाँ पे शायद शब्द हुआ है, तो यहाँ पे शायद पूछा है, शायद हम कल आएंगे, तो यहाँ पे जो होगा रीतिवाचक क्रिया विशेषण होगा, यानी कि बी वाला ऑप्शन जो होगा वो अपना सही होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, मैं प्रातः जल्दी उठता हूँ, इस वाक्य में कौन सा क्रिया विशेषण है? प्रातः यानी कि सुबह, शाम, इस प्रकार के क्रिया जो आते हैं शब्द वो काय के अंतर्गत आते हैं? कालवाचक क्रिया विशेषण, स्थानवाचक क्रिया विशेषण, रीतिवाचक क्रिया विशेषण, परिमाणवाचक क्रिया विशेषण। इस प्रकार के जो क्रिया विशेषण है वो कालवाचक क्रिया विशेषण के अंतर्गत आते हैं। मैं प्रातः जल्दी उठूंगा, तो ये वाला ऑप्शन यहाँ पे अपना सही होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, वह स्कूल की ओर गया, इस वाक्य में कौन सा क्रिया विशेषण है? किसी के तरफ जो है अपना इशारा प्रतीत हो रहा है, वह स्कूल की ओर गया, इस वाक्य में कौन सा क्रिया विशेषण है? परिमाण वाचक, स्थानवाचक, रीतिवाचक, कालवाचक। तो वहां पर स्थानवाचक क्रिया विशेषण होगा। स्कूल की ओर यानी कि यहाँ पे जगह का प्रतीत हो रहा है, कौन से तरफ? स्कूल की तरफ वह गया है, तो यहाँ पे जो होगा स्थानवाचक क्रिया विशेषण होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, यह कार्य मत करो, ध्यान देना है, यह कार्य मत करो, इस वाक्य में कौन सा क्रिया विशेषण है? कालवाचक, रीतिवाचक, स्थानवाचक, परिणाम, परिमाणवाचक। तो आपको यहाँ पे बता दें कि यह कार्य मत करो, इस वाक्य में कौन सा क्रिया विशेषण है? रीतिवाचक क्रिया विशेषण, जो कि किसी शब्द में किसी क्रिया विशेषण के अंतर्गत नहीं आता है, वो रीतिवाचक क्रिया विशेषण के अंतर्गत आता है। तो इस प्रकार के जो क्वेश्चन है उसमें रीतिवाचक क्रिया विशेषण होगा, तो बी वाला ऑप्शन को राइट क्लिक करना है। इस प्रकार यहाँ पे पूरे 50 क्वेश्चन आप लोगों के कंप्लीट होते हैं। आप लोगों को कमेंट में लिखकर ज़रूर बताना है कि आज आपने 50 क्वेश्चनों में से कितने क्वेश्चन एकदम सही किए हैं। इसी प्रकार बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा अपना channel online study with DK. जल्दी ही मिलते हैं नए क्वेश्चन के साथ नए वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।